हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं Priti Mishra आप सभी का स्वागत करती हूँ इस छोटे से प्यारे से चैनल P2 Education में। आज मैं आप लोगों को हिंदी की पाठ्य पुस्तक मीराबाई के भजन की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स एंड व्याख्या एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगेगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो चलिए बच्चों, हम व्याख्या की पहला भाग देखते हैं। हरि ते हरिया जन रो पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हमरी पीर। हरा हमरी पीर, यहाँ पे हरा हमरी पीर होगा, ठीक है। यहाँ पे पूरा पोएम मैंने नहीं लिखा है, वो सब आपके बुक में होगा, आप देख लीजिएगा। मैंने यहाँ पे व्याख्या एक्सप्लेन करते हुए उत्तर दिया है। प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक अंबर भाग 1 के अंतर्गत मीराबाई के भजन से लिया गया है। यहाँ मीराबाई अपने आराध्य श्री कृष्णा से अपने संकटों को दूर करने की प्रार्थना करती हैं। तो यहाँ क्या बोला गया है, प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक। तो आप सभी जानते हैं कि व्याख्या स्पष्ट करने से पहले हमें ये बताना पड़ता है कि हम इस व्याख्या को कहाँ से लिया है और कवियत्री इस व्याख्या के द्वारा, इस पोएम के द्वारा हम सभी से क्या कहना चाहती हैं। तो मैंने यहाँ लिखा है प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक अंबर भाग 1 के अंतर्गत, मतलब जो हमारा class 9 का बुक है अंबर भाग 1, उसके अंदर से मीराबाई का जो भजन है वहाँ से लिया गया है। और इस पोएम में मीराबाई ने अपने आराध्या मतलब श्री कृष्ण जी से अपने संकटों को दूर करने के लिए कहा है। कैसे कहा है तो चलिए हम देखते हैं। कवित्री मीराबाई कहती हैं कि हे हरि, तुमने हमेशा अपने भक्तों के कष्टों को दूर किया है। तुमने दुशासन द्वारा वस्त्रहीन करने का प्रयास करते देख द्रौपदी की लाज की रक्षा की और उनके वस्त्र को अनंत कर बना दिया। तो आप सभी स्टोरी जानते हैं कि जब दुशासन द्रौपदी का वस्त्र चीरहरण कर रहा था तो श्री कृष्णा जी ने उनकी रक्षा की थी और उनके वस्त्र को अनंत बना दिया था। अनंत मतलब जिसका कोई अंत नहीं है, जिसका कोई मतलब जिस जो समाप्त ना होता हो, बना दिया। अपने प्रहलाद के कारण निर-, नरसिंह का रूप धारण किया और उसके नास्तिक पिता हिरण्यकशिपु की हत्या करके भक्त प्रहलाद की रक्षा की। तो मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में पोएम में एक्सप्लेन किया है, बताया है कि हिरण्यकशिपु और प्रहलाद की क्या स्टोरी है। तो आप पोएम का वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और कुछ समझ ना आए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को फिर से समझा दूँगी। उसके नीचे है, डूबते हुए हाथी को बचाया, उसकी प्रार्थना सुनी। तो मीराबाई कहती हैं कि आपने डूबते हुए हाथी को बचाया, अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा की, आपने द्रौपदी की लाज रखी, तो ठीक वैसे ही आप मेरी भी रक्षा कीजिए, मैं भी आपकी दासी हूँ और मेरे संकटों को भी आप दूर कीजिए। मीराबाई कहती हैं कि हे मेरे प्रभु लाल गिरधर, मैं भी आपकी दासी हूँ, आप मेरे संकटों को दूर कीजिए।
तो चलिए बच्चों, अब हम व्याख्या का दूसरा भाग देखेंगे। मीराबाई ने क्या कहा है? पग बांध घुंघरुआ नाचिया रे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर थारी शरणा आशा रे। मैंने यहाँ पोएम का पूरा पोएम नहीं लिखा है, आपको बुक में देख लीजिएगा। मैंने यहाँ व्याख्या और आशय स्पष्ट किया है। प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक अंबर भाग 1 के अंतर्गत मीराबाई भजन से लिया गया है। यहाँ कवयित्री ने अपने आराध्य कृष्णा जी की भक्त वात्सला का वर्णन किया। आराध्य तो वो कृष्णा जी की भक्ति का वर्णन करते हुए बताती हैं कि कवित्री मीराबाई कहती हैं कि मैं अपने पैरों में घुंघरू बांध कर नाचने लगी हूँ। तो आप पोएम का पहला लाइन में ही देख सकते हैं, पग बांध घुंघरुआ नाचिया रे। पग मतलब पैरों पे घुंघरू बांध कर नाचने लगी हैं। तो उन्हें लोग क्या कहते हैं, मेरे इस प्रेम पूर्ण नृत्य को देखकर लोग कहते हैं कि मीरा पगली हो गई है। सास कहती है कि मीरा ने कुल की मर्यादा का नाश कर दिया है। कुल की मर्यादा का मतलब अपने घर के घर की मर्यादा का नाश कर दी है, कुल नाशनी हो गई है। और लोग कहते हैं कि मीरा पगली हो गई है, श्री कृष्ण की दीवानी पावरी हो गई है। इन सभी कारणों से मेरे ससुर राजा राणा ने मुझे मारने के लिए विष का प्याला भेजा था। तो आप सब जानते हैं कि जब मीरा बाई श्री कृष्ण की भक्ति में, उनके प्रेम में नृत्य करती थी, नाचती थी, उनके स-, उनके मूर्ति के सामने वो जब नृत्य क्या करती थी, तो यह सब बातें उनकी सास और ससुर और उनके घर परिवार के लोगों को पसंद नहीं था। तो उनके जो ससुर जी थे राजा राणा सांगा, उन्होंने क्या किया था, मीरा जी को मारने के लिए विष का प्याला भेज दिया था और मीरा जी ने उस विष के प्याला को खुशी-खुशी हंसते हुए पी गई, परंतु वो मरी नहीं, जीवित रहे। किस लिए? श्री कृष्णा की कृपा से वो जीवित रही, मरी नहीं। आप सब यहाँ पे आंसर में देख सकते हैं, मैंने लिखा है, मैंने हंसते हंसते विष पी लिया, पर मीरा अपने प्रभु श्री कृष्णा की कृपा से जीवित रही, मरी नहीं। मीराबाई कहती हैं कि प्रभु, मैंने आपके चरणों में ही अपना तन मन धन निछावर कर दिया है। मीराबाई, आप लोग पोएम के लाइन में पूरा देख लीजिएगा, मीरा ने वहाँ पे बोला है तन मन वारिया चरणों में। तो तन मन वारिया चरणों में मतलब अपना तन मन प्रभु के चरणों में निछावर कर दिया है। मैंने बस आपकी, मैं बस अब आपकी दर्शन की प्यासी हूँ। मीराबाई कहती हैं कि प्रभु श्री कृष्णा, मैं बस अब आपके दर्शन की प्यासी हूँ, मैंने अपना तन मन धन सब आप पे निछावर कर दिया है। अंत में मीराबाई कहती हैं कि हे मेरे गिरधर नागर स्वामी, मैं अब आपकी शरण में आ गई हूँ और अब मेरी रक्षा आपकी हाथों में है, आप मेरी भी रक्षा करें। मीराबाई श्री कृष्णा जी से प्रार्थना करके ऐसा कहती हैं कि मैं अब आपकी शरण में आ गई हूँ, अब आप मेरी रक्षा करें।
चलिए बच्चों, आगे हम तीसरा व्याख्या देखते हैं। मीराबाई ने क्या कहा? राम नाम रस पीजे मनुआ, राम नाम राम नाम रस पीजे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर ताही रंग भीजे। मतलब ये पोएम इसमें मीराबाई कहती हैं, प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक अंबर भाग 1 मीराबाई के भजन से लिया गया है और इस पद में मीराबाई ने अपने आराध्या के प्रति पूर्ण सम-, समर्पण का भाव वंचित किया है। मतलब उनके प्रति, उनके बारे में बताया है कि हमें प्रभु से प्रेम करना चाहिए, उनके प्रेम में ही सुख है और हमें उनका नाम लेना चाहिए, उनकी चर्चा करना चाहिए, भजन कीर्तन करना चाहिए, ऐसा मीराबाई हम हमसे बताती है। तो चलिए हम व्याख्या में देखते हैं। कवित्री मीराबाई कहती हैं कि लोगों को राम नाम का रस पीना चाहिए, बुरी संगति को छोड़कर अच्छी संगति के लोगों के साथ रहना चाहिए, हमें भगवान की चर्चा करना चाहिए, उनकी पूजा करना चाहिए, उनकी भजन आराधना करनी चाहिए। तो कवित्री मीराबाई क्या कहती हैं कि हमें अच्छे लोगों के साथ उठना बैठना चाहिए, अच्छे लोगों की संगति में रहना चाहिए, बुरे लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए। हमें श्री राम नाम का जाप करना चाहिए, भगवान की भजन कीर्तन करना चाहिए, उन प्रभु की आराधना करना चाहिए। कवित्री मीराबाई लोगों को उपदेश देते हुए कहती है, यह सब जो बातें हैं वो कवित्री मीराबाई लोगों को उपदेश देते हुए कहती है। तो अंत में मीराबाई क्या कहती है, हमें काम, क्रोध, अहंकार, लोभ, मोह, माया से दूर रहना चाहिए। आप लोग पोएम में ये लाइन देख सकते हैं, पोएम का तीसरा लाइन में ऐसा बताता है। मैंने तो पूरा पोएम यहाँ नहीं लिखा है, आप लोगों के बुक में होगा, आप देखिएगा। उसमें मीराबाई उसमें पोएम के लाइन में कहती हैं, मैंने पहले भी पोएम को मीराबाई के भजन के पोएम पूरे अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप मेरे पिछले वीडियो में देख लीजिएगा। तो वहाँ उस पोएम में एक लाइन है, काम, क्रोध, अहंकार, लोभ, मोह, माया से दूर रहना चाहिए। मीराबाई कहती हैं कि हमें मोह, माया और काम, क्रोध और यह सब बुरी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। हमें अपने ईश्वर से प्रेम करना चाहिए क्योंकि उनके प्रेम में ही आनंद है, उनके प्रेम में ही खुशी है। तो हमें ईश्वर से प्रेम करने को मीराबाई कहती हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग लास्ट व्याख्या देखते हैं। लास्ट व्याख्या में मीराबाई ने हम सबसे क्या कहा है, चालो मणवो जमुना का तीर, मीरा की प्रभु गिरधर नागर क्रिया संग बलबीर। तो इसमें मीराबाई हम लोगों से कहती हैं कि अपने मन से कहती हैं कि वही जमुना के किनारे चलने को। तो देखिए, हम मैंने आंसर में आप लोग को बताया है, प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक अंबर भाग 1 के अंतर्गत मीराबाई के भजन से लिया गया है और यहाँ कवयित्री ने अपने मन से उस यमुना के किनारे चलने का आह्वान किया है जिसके किनारे श्री कृष्णा अपने भाइयों के साथ, भाई बलराम के साथ और अन्य बालकों के साथ खेला करते थे, बंसी बजाते थे। तो आप व्याख्या देखिए, कवयित्री मीराबाई स्पष्ट रूप से कहा है कि, मतलब स्पष्ट रूप से मतलब साफ रूप से कहती है, अपने मन से कहती है कि हे मन, उसी यमुना के किनारे चलो जिसका पानी शुद्ध है।
जिसके सेवन से शरीर शीतल हो जाता है और दुख से मुक्त हो जाता है। तो कवित्री मीराबाई किससे कहती है? अपने मन से ऐसा कहती है कि हे मेरे मन, उसी यमुना के किनारे चलो, यमुना के तट, यमुना के नदी के किनारे चलो, जिसकी पानी शीतल है और जिसके से दुखों से मुक्ति मिल जाती है और मन शुद्ध हो जाता है, उसी यमुना के किनारे चलो। फिर कहती हैं कि जहाँ पर श्री कृष्ण बंसी बजाते हुए अपने भाई बलराम के साथ घूमते हैं, जिनके जिनके सिर पर मोर पंखों का मुकुट। आप सभी जानते हैं श्री कृष्णा जी के सर पे मोर मोर मुकुट होता है, वो जो भी मुकुट पहनते हैं उसमें मोर पंख लगा रहता है, आप लोगों ने देखा होगा उनकी तस्वीर में। तो मीराबाई कहती हैं कि जिनके सर पर मोर पंखों का मुकुट और कानों पे हीरो का कुंडल हो, कुंडल मतलब जो कान का होता है ना, वो कानों पे हीरो का कुंडल हो, शोभा देता है। अंत में मीराबाई कहती हैं कि मीरा कहती है कि हे मेरे स्वामी, तो गिरधर नागर है जो बलराम के साथ खेलते रहते हैं। मेरे स्वामी क्या है? गिरधर नागर है। प्रभु के लास्ट लाइन में आप लोग देखिए पोएम में, मीरा के प्रभु गिरधर नागर क्रिया संग बलवीर, क्रिया मतलब खेलते रहते हैं अपने भाई बलराम के साथ। तो इसी से ये व्याख्या चारों मैंने पोएम के चारों स्टेंजा का व्याख्या आप लोगों को एक्सप्लेन करके, एक्सप्लेन तो मैंने पहले ही पोएम पहले के वीडियो में भी किया था, लेकिन इसमें मैंने आप लोगों को नोट्स भी दे दिया है। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। थैंक यू, जय हिंद।